हेलो फ्रेर्ज कभीताइस्टीचिंग में आपका स्वागत हैं आज हम सिखेंगे ब्लाउज कटिंग करना तो यह देखिए यह है ब्लाउज पीस इसको कैसे कटिंग करते हैं वह आप लोग देखिए और सिखिए तो इसका लंबा पहले मैं इसका मेजर्मेंट बता देती होगा 38 अंची और इसके कमर होगा 32 ऑर आगते करला छे इंची बनेगा फीछए गला नों इंची मेंट बनेगा कि लंबाछ पार्च इंची होगा चोडा को इसका गोलाई होगा, इसका 14 इंची होगा, तो इसको हम कैसे कटिंग करते हैं, वो आप देखिए, तो यहां से पहले इसका लंबाई निकालेंगे, यहां से यह देखिए, यहां पर कोड है, किनारा है, यहां से हम इसका देख सकते हैं, तो यह 16 इंची का, तो यह बिल्कुल इसमें एक्स्ट्रा है तो यह ठीक है अब इसको हम यहां से ऐसे करके सीधा कर देंगे अब यहां से हम इसका और तीस का एक चोथाई लेंगे यहां से साधे नौ इंची यहां पर निसान लगाएंगे इसमें हम दू इंची सिलाई मार्जिन लेंगे यहां पर निसान लगाए आगे पीछे का पल्ला हम एक सांथी कटिंग कर रहे हैं, तो इसको हम इस तरह से हम इसको ऐसे करके फोल कर देंगे, यह देख सकते हैं, इस तरह से, अब यहां से हम इसको कटिंग कर देंगे, यह देख सकते हैं, अब इसको हम यहां से ऐसे करके लंबा करके फोल कर देंगे, ताकि हमारा आगे पीछे का पल्ला एक सांथी कटिंग हो जाए, गल्ला, काखी, सब कुछ, तो इसको हम यहां से ऐसे करके, देखिए जब भी हम फोल करेंगे तो आगे का पल्ला हमारा येकिंची बड़ा रहेगा और पीछे का पल्ला येकिंची छोटा रहेगा क्योंकि आगे के पल्ले में तेकिन रहता है ना तेकिन पड़ता है तो वो कपड़ा तनता है तो जब भी लब बनाई ऐसे भी बनाए अगर आप बड़ाबर रखेंगे आगे पीछे का पला तो आपका आगे का पला छोटा पर जाएगा पीछे का पला थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो इस तरह से बनाएगे अब यहांसे हम इसको यहांसे ऐसे करके एक चौताइ हेला लेंगे ऐसे करके यहां से सौव host इंचि यहां निशाल गये अब हम काके का काके मिली इसको बोल सकते हैं यहांसे बनाएंगेались साहेर पांचिन से यहांसे भी पीछे का पल्ला एक सांथी कटी हो रहा है तो यह कींची पर हम इसको ऐसे करके गुलाई बनाएंगे यह दिख सकते हैं इस तरह से अब यहां से हम गल्ला बनाएंगे नॉर्मल गल्ला दो इंची पर इसमें डोडी में गारा नहीं लगेगा अब यहां से हम लेंगे पीछे का गला, यहां से लेंगे ऐसे करके 9 इंची, आगे का गला बनाएंगे ऐसे करके 6 इंची, 6 इंची यहां पर अपना है, इसी के निशान से यहां पर आगे के पले में निशान उगा देना है, यह देख सकते हैं, ऐसे करके, उपर हम 72 इंची लि लेंगे अब धाइंची भी ले सकते हैं लेकिन मैं इसमें सवादोई ही रखें में कि इनको ज्यादा गला अच्छा नहीं है इतना पर भी ठीक है अब इसमें हम यहां से ऐसे करके गुलाई बनाएंगे देख सकते हैं इस तरह से अब यहां से हो गया अब हम इसका कमर निकालेंगे कमर शका 30 इचि है तो एक चौथाई हम लेंगे यहां से अठ इंची यहां पर निशान लगाएंगे एक इंची हम लेंगे इसमें यहां पर निशान लगाने के बाद यहां से हम इसको ऐसे करके थोरा साथ डाउन कर देंगे इतना कपड़ा हम कटिंग करके निकाल देंगे फीचे के पल्ले में आगे के पल्ले में अभी हमने आपको नहीं बताया है अब यह देखिए, यहां से हम देख लेंगे, सारे 9 इंची यहां पर आ रहा है, इसको हम यहां से ऐसे खीता आके हाप कर देंगे, यहां पर हम बनाएंगे टेकिन, टेकिन हम जब भी बनाएंगे, बीच ओ बीच बनाएंगे, ताकि हमारा बड़ा बड़ा है, अब यहां से ट तेकिन का उठाव हम देंगे 4 इंची पर, आधा इंची हम इधर दबाएंगे, आधा इंची इधर दबाएंगे, तो येक इंची का हमारा टेकिन बनके रेडी होगा, इस तरह से, तो देखिए पुरा निशान लग चुका है, अब हम इसी पर कटिन करेंगे, यहां से हम गला भी कटिन कर देंगे, अले पीछे का गला कटिन करेंगे, फिर आगे का गला कटिन करेंगे, देखिए जैसा हमने निशान लगाये है, अब इसा ही कटिन करना है, अब इसको हम यहां रखेंगे और यहां से हम आगे का गल्ला कटिंग करेंगे देखिए इस तरह से बनाएगा तो बीना डोड़ी के भी बलाउद बनके रेडी होगा संधा बिल्कुल ही नहीं किरेगा बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बनेगा और यहां से हम इसको ऐसे करके यह देख सकते हैं पशे का पलला उठाएंगे और इस दरहरा करके निकाल देखिए यहां पर हम आपनिसको ऐसे करके एक कटका निसान लगा देएगके ताकि जब हम सीले दोनों टेक इन बढ़ा बढ़ा आए निसान रहने से खीग राता है देख सकते हैं इस तरह से गला होगा बनने के बाद और भी फूसरत बनके तयार होगा अब हम इसको साइड करेंगे और देखिए आगे के पल्ले में हम कैसे टेक इन में गएरा बनाते है तो यह देखिए इसको हम से खरके रख देंगे अब हम इसका सिना कर निकाले में पाले तो यहां से हम लेंगे ऐसे करके साधय नउइची साधय नुएची पर यहां निशान लगाएंगे शेंगे मि मिस्धान को इस निशा لожал कर क्याता है कि आप चाहें क्योंकि आधा इंची इसमें सिलाई मार्जिन दाफ आप है तो दस इंची पर हमारा टेकिन बनके रेडी होगा यहां से एसे करके 510 इंची पर हम ऐसे निशान लगाएंगे आप यहां से हम इसके कमर से यहां कि यहां पर निशान लगाएंगे यहां से लेंगे आब इसका हम नीचे का टेक इलिग Candida को यहां से इसपर कर контр absolute यहां से था इससे हमने इसमें निशान लगा यह से⋯ पर हुद यहां से दो इंची लेंगे इधार, यहां से दो इंची हम लेंगे इधार, दो इंची हम इधार भी लेंगे देख सकते हैं कितना बराबर में आ गया, इसी निशान को हम यहां से ऐसे मिलाएंगे यह देख सकते हैं, यहां से ऐसे, और यहां से भी ऐसे, देख सकते हैं, कितना असान हो गया, अब यहां से हम इसको थोरा सा इधर से भी ऐसे करके बना जीए, यहां से भी ऐसे करके, और यहां से भी इतना करके, इतना हो को टेकिन में दवारते हुए बनाना है, अब देख सकत यह एक इंची का है तो इसमें हमको और थोड़ा सा और कटिंग करना होगा तभी हमारा फिनिशिंग के साथ बन के रेडी होगा। चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं लेकिन उतना फिनिशिंग नहीं आएगा। तो आप इतना कटिंग कड़के निकाल देगे तब ही आपका ब्लाग में चुलनेट वगारा जो होता है वो कोई ही दिक्कत नहीं होगा आप फिनिशिंग के साथ भी बनता है तो इसको हम यहां से ऐसे कड़के कटिंग कर देंगे पूरा हो गया अब हम इसको यहां से ऐसे करके खौल देंगे यहां से हम इसको एक कटका निसान लगा देंगे तो बार-बार नापने की भी ज़रूरत नहीं होगी अब यहां से हम इसको इसको ख़ोल देंगे खोलने के बाद यहां से हम इसको ऐसे करके फोल करें ताकि यहां से इस तरह से करने के बाद हम इसको बराबर करते हुए रखेंगे इसको हम यहां से खोल देंगे देखिए हलका हलका हो गया है इसी बर हम डाग करते हैं के आगे सेहम खुला हमाईंगे तो यहां से हम इसको कटिंखर लेलेगे इसने बत्तंबला मत देगा तो जों एक तरफ बत्तम रहेगा एक तरफ से काज लए रहेगा तो इसको हं यहां पर शयच पतत हैंगे इसनीर बाद नो करेंगे तो यह देख सबसितन के сообщ अपने गष्चा इसको हम एक पले को लेंगे यहां से हम नापेंगे कि अर्था इंचि हम उपर सिलाई मार्जीन छोड़ देंगे कि इसे गभी दिधे तो यह लाइगा एस רाल अन Experience ढॉड़वना ने क Lance यह हो जाएगा 19 इंची 19 में एक इंची यह जो है ड़ट जो यह एक इंची कम होगा तो यह इसका आम बाजु का आर्म होल होगा इसका बुलाए 18 इंची 18 इंची हम इसको कटिंग करेंगे यहां से हम इसको एक इंची हम नीचे लेंगे शिलाई या तुरपाई के लिए तो यहां पर निशान लगाएंगे यहां से भी एक इंची इस निशान को यहां से ऐसे मिला देंगे अब हम इसमें इसका लेंगे यहां से सारे पाच इंची थाकि यह पाच इंची पर तयार ऐसे करके तीन इंची कम कर देंगे यहां से हम इसको ऐसे करके बाजु का सेब बनाएंगे देख सकते हैं अब इसका हम कुलाई देखेंगे तो यह देखिए 9 इंची आ रहा है 9 का डवल करेंगे तो 18 इंची हो जाएगा इसको हम यहां से ऐसे करके कटिंग कर देंगे यहां से कटिंग करने के बाद इसको हम यहां से ऐसे करके खोल देंगे अब इसका हम मोरी देखेंगे इसका मोरी होगा यहां से 7 इंची यहां पर निशान लगाएंगे इसको कॉटिंग नहीं करेंगे देखिए अगर आपको कोई दिक्कत बुशा रहा है तो आप हमें कमेंट करें कि आपको कहा तक समझ में आए यह देखिए यहां से हो गया हमारा बीच का सेंडर बादु का तो यहां से हम इतना कपड़ा कर्टिंग करके हापिंची निकाल देंगे यह देख सकते हैं इस तरह से अगर आपका बाजु यहां पर कम लग रहा है कम लगेगा तो इसको हम यहां से यह देखिए बाजु दिव जो हम कम कर्टिंग किये है इसको यहां पर रखेंगे यह देख सकते हैं इस तरह से यहां पर यहां पर आइसे रखेंगे और यहां से इसको हम जोर देंगे जोरने के बाद आधा इंची हम इसको दबाते हुए ही रखेंगे कि आधा इंची हमारा शिलाई मार्जिन में दबेगा और इसको हम इस तरह से शेट मिला देंगे, देख सकते हैं इस तरह से, तो अब हम इसको ऐसे करके 9 इंची ना पेंगे, 9 इंची या सारे 9 इंची भी आप यहां से ले सकते हैं, अगर आपका बाजु का गुलाई यहां पर सारे 9 हो रहा है, तो यहां से भी आप सारे 9 इंची पड़ी लगा सकते हैं अगर 9 इंची है तो यहां से 9 का डवल 18 इंची यहां तक भी हो जाएगा अगर 8 है तो भी हो जाएगा तो अगर आपका बाजू में कम पर रहा है तो इसका कोई जमरी नहीं है तो इस तरह से देखिए चार पीस है तो यह बाजू के दोनों तरफ हम जोड़ेंगे जैसे कि इसको हम यहां से खोल देंगे और एक पार्थ हम यह सीधा वाला है जो इस्टीर कपड़ा है उसको हम यहां से ऐसे जोड़ेंगे दो पल्ले में और यहां से भी देख लेंगे यहां से सीधा वाला है जो सीधा होगा वो आपका कपड़ा नहीं लमड़ेगा और जो उरेव होगा वो लमड़ेगा तो इसको उरेव वला हम इधा रखेंगे सिधा हम इसको इसमें जोड़ देंगे तो इस तरह से बाज़गा का हो जाएगा तो देखिए हमारा ब्लाउज का कटिंग कंप्लीट हुआ वीडियो पस